आज हम बात करेंगे कि ICC men's T20 world cup की शुरुआत कब हुई थी और साथ ही बात करेंगे कि 2007 से 2024 तक आईसीसी T20 world cup के विनर्स के साथ साथ उनके runners up player of the series और सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ियों की। आप देख रहे हैं JK News Today और मैं हूं आपके साथ Simi Badial. ICC T20 world cup 2020 cricket का चीफ इंटरनेशनल टूर्नामेंट है। इसकी शुरुआत 2007 में हुई थी और ये दुनिया भर के लाखों क्रिकेट प्रेमियों को आकर्षित करता है। ये आईसीसी यानी कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल द्वारा हर दो साल में आयोजित किया जाता है, जहां कई international teams ICC T20 world cup का खिताब जीतने के लिए संघर्ष करती हैं। वर्ष 2007 वर्ष 2007 में पहला ICC men's T20 world cup South Africa में आयोजित किया गया था। भारत ने 2007 में जोहान्सबर्ग व वांडर स्टेडियम में पाकिस्तान को फाइनल मैच हराकर पहला T20 world cup जीता था। महेंद्र सिंह धोनी की लीडरशिप में भारत ने चैंपियनशिप जीती थी। भारत ने पहली बार आईसीसी T20 world cup जीतकर इतिहास रच दिया था। ये T20 world cup का पहला वर्जन था। पाकिस्तान ने भी मैच में दमदार प्रदर्शन किया और पाकिस्तान के शाहिद अफरीदी को प्लेयर ऑफ द सीरीज चुना गया। वर्ष 2009 वर्ष 2009 में श्रीलंका और पाकिस्तान के बीच फाइनल मैच खेला गया, जिसमें फाइनल में श्रीलंका को हराकर पाकिस्तान ने जीत हासिल की। ये मैच इंग्लैंड में आयोजित किया गया था। पाकिस्तान ने भी बेहतरीन प्रदर्शन के साथ इतिहास रच दिया। शाहिद अफरीदी के ऑलराउंड परफॉर्मेंस ने उन्हें मैन ऑफ द मैच का पुरस्कार दिलाया। वहीं मैच के दौरान श्रीलंका का प्रदर्शन भी अच्छा रहा। श्रीलंका के तिलकरत्ने दिलशान सबसे ज्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी और प्लेयर ऑफ द सीरीज रहे। वर्ष 2010 वर्ष 2010 में इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच फाइनल मैच खेला गया था, जिसमें इंग्लैंड ने ऑस्ट्रेलिया को हराकर जीत हासिल की। ये मैच वेस्ट इंडीज में खेला गया था। किस वेटर को फाइनल मैच में अपने शानदार योगदान के लिए उन्हें प्लेयर ऑफ द सीरीज चुना गया। वर्ष 2012 वर्ष 2012 में वेस्ट इंडीज और श्रीलंका के बीच फाइनल मैच खेला गया था, जिसमें वेस्ट इंडीज ने श्रीलंका को हराकर चैंपियनशिप जीती थी। ये मैच कोलंबो में खेला गया था। ऑस्ट्रेलिया के शेन वाटसन ने पूरे टूर्नामेंट में अपने ऑलराउंड परफॉर्मेंस की बदौलत प्लेयर ऑफ द सीरीज का खिताब जीता। वहीं श्रीलंका के मेंडिस ने सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज का खिताब अपने नाम किया। वर्ष 2014 वर्ष 2014 में भारत और श्रीलंका के बीच फाइनल मैच खेला गया, जिसमें श्रीलंका ने भारत को हराकर अपना पहला T20 world cup का खिताब जीता। ये मैच बांग्लादेश के ढाका में खेला गया। सीरीज के दौरान फाइनल में कुमार संगकारा की नाबाद बावन रन की पारी अहम रही और इतिहास रच दिया। इसके अलावा विराट कोहली टूर्नामेंट के सबसे ज्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी और प्लेयर ऑफ द सीरीज रहे।
वर्ष 2016 वर्ष 2016 में वेस्ट इंडीज और इंग्लैंड के बीच फाइनल मैच खेला गया था, जिसमें वेस्ट इंडीज ने इंग्लैंड को हराकर चैंपियनशिप जीती थी। वेस्ट इंडीज ने 2012 में भी T20 World Cup जीता था। तमीम इकबाल को सीरीज में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी के रूप में चुना गया। वर्ष 2021 वर्ष 2021 में T20 World Cup में ऑस्ट्रेलिया ने न्यूजीलैंड के खिलाफ फाइनल में अपना पहला T20 World Cup का खिताब जीता। ये मैच दुबई में खेला गया था। ऑस्ट्रेलिया ने न्यूजीलैंड को 8 विकेट से हराया था। ऑस्ट्रेलिया के मिशेल मार्श को उनकी परफॉर्मेंस की वजह से प्लेयर ऑफ द मैच चुना गया। वर्ष 2022 वर्ष 2022 में इंग्लैंड और पाकिस्तान के बीच फाइनल मैच खेला गया था, जिसमें इंग्लैंड ने पाकिस्तान को हराकर दूसरी बार T20 World Cup का खिताब जीता। ये मैच ऑस्ट्रेलिया के शहर मेलबोर्न में खेला गया था। मैच के दौरान सैम करन को उनकी शानदार गेंदबाजी के लिए प्लेयर ऑफ द मैच चुना गया था और पूरे टूर्नामेंट में उनके ऑलराउंड परफॉर्मेंस के लिए उन्हें प्लेयर ऑफ द सीरीज का पुरस्कार भी मिला। तो 2007 से 2024 तक हम पहुंच गए हैं। अब देखना यह है कि इस बार ICC मेंस T20 World Cup का खिताब कौन जीतेगा। क्रिकेट से जुड़ी और भी खबरें आपके साथ शेयर करते रहेंगे। तब तक के लिए आप देखते रहिए JK News Today. कैमरामैन काकाराम के साथ मैं सिमी बडियाल।